कै आप रहर देरे चार्जकियादी लेकिन दुम जाएन पूरे दिने एक वक्त हो जहाँ पर आप फिर वो चार्ज, वो वाइबरेंसी, वो मोटिवेशन अपनी लाइफ के अंदर नहीं फील करते और फिर आपको ऐसा लगता है कि यह तो लाइफ जो है बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है, मिजरेबल है और आपको मज़ा नहीं आ रहा होता, मेरे साथ भी कभी कबार ऐसा होता है और मैंने एक चीज़ अनफोल्ड की, डिस्कवर की अपनी एजुकेशन के दोरान जब मैं मुक्तलिफ दुनिया के कोचिस से ट्रेनिंग ले रहा था और सर्टिफिकेशन के प्रोसेस के अंदर था तो मुझे एक चीज़ बहुत ज़्यादा अनफोल्ड वह यह कि यह जो पूरा एक्सपीरियंस है कि आप अपने लाइफ के अंदर किस तरीके से मोटिवेटेड रह सकते हैं और चार्ज फील कर सकते हैं और इंस्पाइड एक्शन ले सकते हैं तो पहली चीज़ जो उसके अंदर मैंने डिस्कोर की वो यह है कि इट इस आल अबाउट यार थाट प्रोसेस कि जिस तरीके से आप सोचते हैं अपनी लाइफ के अंदर उसका असर आपके फीलिंग्स और आपके इमोशन पर होता है और फिर उसी वज़ा से जो आप फील करते हैं आप या तो बहुत ही ज़ादा इंस्पाइड एक्शन ले रहे होते हैं या फिर आप जो है वो एक्सपाइड एक्शन ले रहे होते हैं मतलब आप कुछ नहीं कर रहे होते हैं और उसे हम प्रोकास्टिनेशन कहते हैं तो यह जो वक्त जाया हो रहा होता है और ऐसा फील हो रहा होता है कि हम जो है वो बस अब कुछ भी नहीं करने का दिल चाहरा ऐसी situation के अंदर हमें सबसे पहले यह करना चाहिए कि अपने environment को change करना चाहिए because environment जो होता है वो बहुत ज्यादा contribute करता है मैं environment यह नहीं कह रहा कि आप जो है वो कहीं बाहर मुल्क चले जाएं या किसी और सिन्री वली जगा पर चाहिए नहीं आप पांच-दस मिनट के लिए उस जगा से उठें और वॉक करें और थोड़ी देर के बाद जब आप मुखतलिफ information चाहे वो images हो चाहे वो किसी के साथ interaction हो चाहे आप कोई बुक रीड कर रहे हो आप कोई भी अपने environment को change करेंगे तो आपका जो thought process और वो change होगा मतलब वो जो focus था वो shift हो जाएगा वो जो actually demotivation वाला focus था वो shift हो जाएगा और जैसे ही वो shift होगा you will start feeling better और फिर आप ज्यादा भेतर तरीके से सोच पाएंगे अपना power आप वापिस ले पाएंगे आप अपने आपको control कर पाएंगे और आप फिर inspired action भी ले पाएंगे मैं ये छोड़ छोड़ी वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताके मैं आपके साथ जो है मुक्तलिफ perspective मुक्तलिफ experiences share कर सकूँ बहुत सारी चीज़े मेरे जहन में हैं और मैं वक्तन फर वक्तन ये छोड़ छोड़ी वीडियो बनाता रहा हूंगा इसमें बहुत सारी detail है और बहुत जार दिल चाहरा है कि मैं आपको और भी बहुत सारी चीज़े बता हूँ बहुत सारे processes है जो मैंने सीखे Evan Pagan से, Brandon Burchard से, Jack and Field से मैं आपके साथ share करता रहा हूंगा आपके जहन में अगर कोई भी question है आप जरूर comments के अंदर पूछिए और मैं खुद आपको उसका reply करूंगा Thank you very much